आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ साबूदाने की एकदम नई और यूनिक रेसिपी। गारंटी है आज से पहले ना ही तो अपनी बनाई होगी ना ही खाई होगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको एक कप लेना है साबूदाना। साबूदाना बड़े साइज़ का भी आता है और छोटे साइज़ का भी आता है। तो इस रेसिपी के लिए आप चाहे तो छोटे वाले भी साबूदाना का इस्तेमाल कर सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ का साबूदाना लिया है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, इसमें धूल मिट्टी होती है, बहुत ही गंदगी होती है, तो एक बार इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लें। पानी से वॉश करने के बाद एक किचन टॉवेल से इसको अच्छे से पोंछ लें ताकि इसके अंदर जो भी मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। साबूदाना बिल्कुल ड्राई हो चुका है, इसके अंदर जो भी मॉइस्चर था वो ख़त्म हो गया है। तो चलिए गैस की तरफ, यहाँ पर मैंने कढ़ाई में ऑयल रख दिया था गर्म होने के लिए। तो अब दो से तीन दाना डाल करके देखें, आप देख सकते हैं डालते ही साबूदाना ऊपर आ रहा है। इसका मतलब है कि ऑयल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। अब आपको करना क्या है, थोड़ा-थोड़ा साबूदाना लेकर के ऑयल में आपको डालते जाना है। आप देखेंगे जैसे जैसे मैं इसमें साबूदाना डाल रही हूँ अपने आप ये फूल के ऊपर आ रहा है। तो जैसे ये फूल रहा है उसी तरीके से आपको धीरे धीरे इसमें डालते जाना है ताकि ये फूलते जाए। एक साथ अगर आप डालेंगे तो हो सकता है कोई कच्चा रह जाए, कोई फूलने में कसर हो जाए। तो धीरे धीरे गिराएंगे तो अपने आप ये फूलते जाएगा। और एक से दो मिनट के लिए इसको पका लेते हैं ताकि ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। और गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है, मीडियम फ्लेम में ही आपको पकाना है। तो देख सकते हैं सभी बहुत ही अच्छे से फूल चुके हैं। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ और जो बचा हुआ साबूदाना है उसे भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने फिर से आधी कटोरी लिया है, तो टोटल मैंने एक कटोरी साबूदाना का यूज किया है। फिर से हम इसे एक से दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो अभी जब ये हो जाए तो इसे हम निकाल देंगे। साबूदाना को फ्राई करते समय आपको ध्यान रखना है कि एक साथ आपको फ्राई नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके ही फ्राई करना है। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ काजू और बादाम। तो फ्रेंड्स इसे हम भून करके डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और लो फ्लेम में आपको इसे भूनना है तो बहुत ही जल्दी ये भून के तैयार हो जाता है और इसे टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा किशमिश लिया है, इसे भी हम भून लेंगे। तो देखिए कितना जल्दी ये भून के तैयार हो चुका है। अब इसमें डालेंगे आधी कटोरी मूंगफली के दाने। जब भी मूंगफली के दाने को फ्राई करते हैं तो लो फ्लेम में फ्राई करें, क्योंकि अगर हाई फ्लेम में करेंगे तो ऊपर से तो ये सीख जाएगा लेकिन अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो लो फ्लेम में ही आपको क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है करी पत्ता। करी पत्ते को भी फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने जाली वाला छन्नी लिया है, इससे बहुत ही अच्छे से इसमें फ्राई हो जाता है और करी पत्ता डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो ये भून चुका है। अब मैंने यहाँ पे लिया है आलू का लच्छा, जिसे मैंने अच्छे से वॉश करके ड्राई कर लिया था और इसे भी हम क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है। आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा इसमें कलर आ चुका है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो चुका है। इसे भी हम निकाल लेते हैं।
अब इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और यहाँ पर मैंने लिया है पोहा, जिसे हम चिरवा कहते हैं। तो आधी कटोरी पहले पोहा हम फ्राई करेंगे। पहले हम आधी कटोरी पोहा को अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। जब ये फ्राई हो जाएगा तो फिर से हम आधी कटोरी पोहा को फ्राई कर लेंगे, यानी टोटल एक कटोरी पोहा हमने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो चलिए अब सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे साबूदाना जो फ्राई करके रखा है। उसके बाद लेना है आपको पोहा यानी कि चिरवा। और देखिए बिल्कुल भी ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं किया है। अब हम इसमें डालेंगे मूंगफली के दाने, काजू बादाम और किशमिश को फ्राई करके रखा है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ इसमें डाल देंगे आलू का लच्छा। फ्रेंड्स, अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप पोहा को स्किप कर दें और सभी चीज़ें आप इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसमें करी पत्ता को डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अगर आप व्रत में बना रहे हैं तो व्रत के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पे व्रत वाला नमक का यूज करें, सेंधा नमक का यूज करें। और आधी छोटी चम्मच में डालेंगे ब्लैक सॉल्ट, जिसे हम काला नमक कहते हैं। आधी छोटी चम्मच इसमें रेड चिली पाउडर डालेंगे। आप चाहे तो इसमें काली मिर्च का भी पाउडर डाल सकते हैं। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला पाउडर। अगर आपको खटाई पसंद है तो एक चम्मच आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी साबूदाना नमकीन बनकर के तैयार है। आप एक बार इसे ट्राई करें। मैं आपको आवाज़ इसका सुना देती हूँ कितना क्रिस्पी बना है, देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। अगर आप एक बार इसे घर पे बनाएंगे ना, यकीन मानिए आप मार्केट से नमकीन लाना भूल जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। आप ज़रूर से एक बार इसे ट्राई करिएगा। आप एक बार बना करके इसे महीनों स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट, बिल्कुल मार्केट जैसे नमकीन आप घर पे बना सकते हैं। यकीन मानिए कोई नहीं कहेगा आपने इसे घर पे बना करके तैयार किया है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो आप ज़रूर से बनाइएगा फ्रेंड्स, एक बार इस रेसिपी को बनाना तो बनता है। और आप हमें कमेंट में ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप देख। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।